नमस्कार, स्वागत है आपका किस्सा यूपी का में। मैं हूं आपके साथ सोनाली। Uniform Civil Code यानी समान नागरिक संहिता देश में एक बार फिर चर्चा में है। दरअसल gujrat विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। UCC लागू करने के लिए gujrat सरकार मूल्यांकन समिति गठित करती है, जिस समिति की अध्यक्षता हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज करेंगे। Uniform Civil Code का सीधा सा मतलब है सभी नागरिकों के लिए समान कानून। Uttar Pradesh की सत्ता में दोबारा वापसी करने के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ की सरकार अब प्रदेश में Uniform Civil Code लागू करने की तैयारी में है। तो आज के किस्से में इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
राजीव जी, यूपी में कब लागू होगा UCC?
देखिए, ये संकेत तो दे दिए गए हैं।
जी।
जिस तरीके से अभी Uttarakhand के बाद फिर गोवा में लागू हो चुका है, Uttarakhand में ड्राफ्ट तैयार हो चुका है और अब gujrat में इसकी चर्चा शुरू हुई।
जी।
gujrat में भी पैनल बना दिया है, कमेटी बना दी गई है और ये भी बताया गया है कि ये जो चलेगा ये Uttarakhand के तर्ज पर चलेगा।
जी। जी।
इस बीच विपक्ष ने भी एक बात उठाई और अरविंद केजरीवाल ने सबसे पहले gujrat के बारे में ये बात कही कि भारतीय जनता पार्टी अभी ये लागू नहीं कर सकती है क्योंकि ये सिर्फ भ्रमित कर रही है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में भी है और केंद्र में इसे लागू नहीं किया जा रहा है, Uttar Pradesh में लागू नहीं किया जा रहा है जो सबसे बड़ा स्टेट है, तो फिर gujrat में चुनाव से पहले सिर्फ एक तरीके का चुनावी पॉलिटिक्स है।
जी। जी।
लेकिन दूसरे दिन ही अरविंद केजरीवाल पूरी तरह से पलट गए। उन्होंने कहा कि Uniform Civil Code का मामला अभी 2024 के लिए रखा गया है, यानी कि उनको भी लगता है कि 2024 के चुनाव से पहले, यानी जो लोकसभा का चुनाव होना है उससे पहले Uniform Civil Code देश में लागू होगा।
जी।
और इसके पहले जो जिस तरीके से एक एक करके भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य इस Uniform Civil Code पे चर्चा कर रहे हैं, अपने अपने स्टेट में इसे लागू करने के तरीके ढूंढ रहे हैं, संवैधानिक तरीके, और लागू किया जा रहा है, उससे ये लगता है कि अब इसको एक तरीके से पृष्ठभूमि तैयार करने वाला एक मामला बनाया जा रहा है।
जी।
यानी कि पहले राज्यों में इसे लागू करवाओ और उसके बाद 2024 के चुनाव से पहले केंद्रीय स्तर पर पूरे देश में Uniform Civil Code लागू हो जाएगा। लेकिन जहां तक Uttar Pradesh की बात है तो Uttar Pradesh में जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल ने कहा, दूसरी तरफ अखिलेश यादव इसके खिलाफ पड़े हुए हैं, मायावती इसके खिलाफ में बोल रही है, तो ऐसे में इस बीच जो संकेत मिला है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मिला है।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी के Uttar Pradesh के जो अध्यक्ष हैं भूपेंद्र सिंह चौधरी, उन्होंने एक कार्यक्रम में अभी दो दिन पहले ये बोला कि अब तो Uttar Pradesh में भी Uniform Civil Code लागू होगा।
जी।
उन्होंने इस बात का संकेत दिया कि सारी राजनीतिक पार्टियां, कुछ पार्टियां जो है ये मान कर बैठी है कि Uttar Pradesh की सरकार Uniform Civil Code लागू करेगी, इसीलिए वो पहले से ही भाव बना रही है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। दूसरी तरफ कुछ पार्टियों को लगने लगा है कि भाई लागू किया जाना चाहिए, जो भारतीय जनता पार्टी के इस विचारधारा से ताल्लुक रखते हैं, जो सहमत हैं, वो लोग चाहते हैं कि इसे लागू करना चाहिए, इसलिए सरकार भी इसके लागू करने पर विचार कर रही है। यानी कि Uttar Pradesh की सरकार अब Uniform Civil Code bill pass करेगी, इसे लागू करने की पूरी तैयारी करेगी। क्योंकि अभी आप देख सकते हैं जो भारतीय जनता पार्टी के जो मेन तीन वादे रहे थे देश के लिए, वो तीन वादे थे अयोध्या में राम मंदिर, आर्टिकल 370 और फिर UCC यानी Uniform Civil Code. ये तीनों वादों में से दो वादा पूरा हो चुका है केंद्रीय स्तर पर। राज्य के स्तर पर भी देखें तो Uttar Pradesh की सरकार, योगी आदित्यनाथ की सरकार जो है वो हर उस मामले का निपटारा करना चाहती है जो कहीं न कहीं परेशानी पैदा करता रहा है। उसमें जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू करने के लिए भी ड्राफ्ट तैयार किया जा चुका है। ड्राफ्ट सब लोगों के सामने रखा हुआ है, उस पर सुझाव लाए जा रहे हैं और जल्द ही जनसंख्या नियंत्रण कानून भी वहां पर लागू किया जाएगा। दूसरी तरफ अब मामला आता है UCC का, यानी कि सबके लिए कानून एक तरीके का होना चाहिए और इसमें मुसलमानों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये अधिकार सिविल है। सिविल अधिकारों के लिए इस बात के लिए कानून बनाया जाता है कि आपके प्रॉपर्टी के अधिकार किस तरीके से होंगे, विवाह, तलाक, शादी, इन अधिकारों में धर्म के आधार पर अलग-अलग राय न हो। जैसे अभी कर्नाटक हाईकोर्ट में एक मामला गया, ये बहुत ही पेचीदा मामला था कि कुछ लोगों ने याचिका दायर की थी कि मुसलमानों में शादी की लड़कियों की उम्र कितनी होनी चाहिए। पहले इस्लामिक कानून के अनुसार तो 14-15 साल के बाद शादी की जा सकती है। हाई कोर्ट में जाया गया कि क्या ये शादी जायज कहलाया जाएगा। हाई कोर्ट ने कुछ दिनों तक इसके सुनवाई चल रही थी, आज फैसला आया। इस फैसले में कहा गया, हाई कोर्ट ने डायरेक्ट कर दिया कि नहीं, 18 साल से पहले अगर किसी लड़की को शादी कराई जाती है, यानी कि उसके रिलेशन बनाए जाते हैं, तो इसे एक बाल अपराध के तौर पर देखा जाएगा। ये पॉक्सो एक्ट के खिलाफ है।
जी।
अब जो नियम कानून संविधान में बने हैं, सीआरपीसी आईपीसी में हैं, उसके खिलाफ जाकर आप किसी इस्लामिक कानून के आधार पर संविधान और के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते। ये सामान्य सी बात है। मुसलमानों में भी इसकी परेशानी है, ऐसा नहीं है कि जो प्रॉपर्टी का अधिकार, जैसे हिंदू कोड बिल पास हो गया, हिंदुओं के बीच जो अधिकार थे वो सारे प्रॉपर्टी के अधिकार बराबर बराबर रहे, लड़कियों का लड़कियों का।
जी।
पहले की तरह नहीं रहा कि हिंदुओं के परंपरागत कानून के अनुसार सबसे बड़ा लड़का होगा उसको थोड़ा ज़्यादा ज़मीन जायदाद में हिस्सा दिया जाएगा, उसके बाद दूसरे को उसके अकॉर्डिंग दिया जाएगा, लड़कियों को अधिकार ही नहीं दिया जाएगा। ये सारे नियम कानून चेंज हो चुके हैं। हिंदू कोड बिल में ये सारे सारे के सारे नियम एक सामान्य तरीके से जो संविधान में निर्धारित है उसके अनुसार बनाया गया। शादी करनी है तो शादी के बाद आपको तलाक की व्यवस्था जो है वो उसी नियम के अनुसार होगा। डिवोर्स हिंदू धर्म में कानून के स्तर पर, कोर्ट के स्तर पर जाकर होगा।
जी।
ऐसा नहीं कि कोर्ट के बाहर आपने कह दिया और तलाक हो गया। क्यों फिर इस मुद्दे को मुसलमानों के लिए छोड़ा जाए? जो विवाद शाहबानो मामले से अभी तक चलता रहा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि भाई मेहर की रकम से काम नहीं चलेगा, आपको देना पड़ेगा पूरा मुआवजा। एक औरत जो 60 साल की 50 साल की उम्र की है और उस औरत को आपने तलाक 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 कह के तलाक दे दिया, अब वो इस उम्र के इस पड़ाव में कहाँ जाकर काम करेगी, अपने जीविकोपार्जन कैसे करेगी? आपने 40 साल पहले शादी की थी, मेहर की रकम के तौर पर क्या हुआ था, 2000 रुपया, 1000 रुपया।
जी।
अब उस 2000 1000 को आप दे के उससे छुटकारा ले लेंगे तो ये कैसे संभव है कि 2000 1000 रुपये में वो आगे की जिंदगी चला सके? तो ये इतनी विषमता, असमानता है जो मुस्लिमों के अंदर ही उठना चाहिए।
जी।
इस बात के लिए महिलाओं के साथ उठना चाहिए, मुस्लिम महिलाएं इसके लिए उनको आगे आना चाहिए। ये सारे के सारे अधिकारों के साथ खिलवाड़ है, संविधान के साथ खिलवाड़ है।
जी।
और बार-बार सुप्रीम कोर्ट भी इस मामले में डायरेक्शन दे चुकी है कि Uniform Civil Code अभी तक लागू क्यों नहीं किया जा रहा है, जबकि 70 साल हो गए।
जी।
इतने साल तो काफ़ी होते हैं। इसको डीपीएसपी में रखा गया था राज्य के नीति निर्धारक तत्व में, यानी कि इस मामले के लिए राज्य को नीतियां निर्धारित करनी चाहिए, एक बनाना चाहिए, फैसला लेना चाहिए।
जी।
लेकिन यहाँ वोट बैंक की पॉलिटिक्स चलती है, इसलिए इतने दिनों तक टाला जाता रहा मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति में। अब धीरे-धीरे भारतीय जनता पार्टी की अलग-अलग सरकारें इस पर काम कर रही है, जिसमें अब यूपी में भी Uniform Civil Code की तैयारी चल रही है और जल्द ही ये लागू हो जाएगा।
जी। लेकिन राजीव जी, जब जब Uniform Civil Code की बात होती है तब तब विपक्ष क्यों बौखला जाता है?
देखिए, विपक्ष मतलब कौन? विपक्ष मतलब एंटी बीजेपी।
जी।
एंटी बीजेपी जो पार्टियां हैं, जो बीजेपी के बाद की पार्टियां हैं, वो सारी की सारी पार्टियों के राजनीति का केंद्र मुस्लिम ध्रुवीकरण होता है।
जी।
अभी तक मुसलमानों को ध्रुवीकृत करने के लिए, उनके पोलराइजेशन के लिए ये सारे आपस में लड़ रहे हैं। हम सबसे बड़े मुस्लिम समर्थक, वो कहते हैं हम आपसे ज़्यादा मुस्लिम समर्थक, जितना मुसलमानों को करना चाहिए उतना ही करेंगे। अब कांग्रेस के साथ समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल, ये सारे के सारी पार्टियां जो है मुसलमानों की राजनीति करती है। अब इनको लगता है कि जैसे ही UCC की बात आती है मुसलमान बौखला जाते हैं कि हमारे धार्मिक मुद्दों में, धार्मिक कानून में हस्तक्षेप किया जा रहा है, और उस बौखलाहट के लिए ये विपक्षी पार्टियां उस बौखलाहट का फायदा उठाते हैं और उसका विरोध करना शुरू करते हैं। जबकि एक ये सामाजिक परिवर्तन की बात है, ये समाज में एक धारा लाने के लिए, देश में एक नियम कानून सबके बनाने की बात है। इसके लिए धर्म के आधार पर कभी भी विभेद नहीं किया जा सकता, जबकि सिर्फ और सिर्फ ये तुष्टिकरण की राजनीति है जिसने विपक्ष को इसके लिए एक मौका देता रहता है कि मुसलमानों की बातों को उठाएं ताकि मुस्लिम हमें ही वोट दें।
राजीव जी, क्या ये मुस्लिम तुष्टिकरण तक सीमित है या विपक्ष सोच रही है कि बीजेपी को न क्रेडिट चले जाए UCC का?
देखिए, UCC का क्रेडिट तो बीजेपी को ही जाएगा अगर वो लागू करेगी तो, लेकिन इसका विरोध करने का तो मतलब यही है कि विरोध अगर करेगा कोई भी तो वो मुसलमानों के फायदे के लिए होगा, मुसलमानों के समर्थन के लिए होगा, क्योंकि हिंदुओं को तो कोई समस्या है नहीं।
जी, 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 जी,
हिंदुओं के सारे नियम कानून तो वही संविधान और सीआरपीसी आईपीसी से चल रहा है, तो इसमें समस्या किसको है? मुस्लिमों को, क्रिश्चियनों को, जिसके लिए पर्सनल लॉ है।
जी।
अब पर्सनल लॉ जिसका है अपना, उन पर्सनल लॉ को खत्म कर दिया जाएगा, एक ही नियम बनाया जाएगा।
जी,
तो उन लोगों को परेशानी है जिसके समर्थन में आकर विपक्ष ये चाहती है कि हिंदुओं के बीच तो अभी भी वैसी एकता है नहीं, ये लोग आपस में लड़ते हैं जिसमें कुछ कुछ समर्थन हमें मिल जाएगा, मुसलमानों का पूरा समर्थन चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो देश में UCC लागू करने पर बहस छिड़ गई है। कई पार्टियां, कई लोग इसके विरोध में हैं। वहीं बीजेपी पूरी कोशिश में है कि UCC बीजेपी शासित राज्यों में लागू हो। वहीं यूपी में भी इसकी मांग तेज हो गई है। Uniform Civil Code का सीधा मतलब है किसी भी देश के हर नागरिक के लिए एक समान कानून, फिर भले ही वो किसी भी धर्म या जाति से ताल्लुक क्यों ना रखता हो। राज्य सरकार अगर अपने यहाँ इसे लागू करती है तो वहां के सभी नागरिकों पर यह समान रूप से लागू होगा। आज के हमारे शो किस्सा यूपी का में इतना ही। कल एक बार फिर एक अहम किस्से के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।